Hello students, my name is Shweta Tiwari and today I am going to teach you a computer subject and we are going to cover the topic which is writing with wordpad. आज हम आपको wordpad में work करना, उसको open करना सिखाएंगे, ओके, आईए हम देखते हैं कि हम wordpad में कैसे work कर सकते हैं. Students, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि wordpad जो है, वो एक program होता है, जो की Windows में Microsoft की तरफ से provided होता है. ये एक ऐसा program होता है, जिसमें आप अपने किसी भी तरीके के notes, किसी भी तरीके के work को कर सकते हैं, कोई भी lecture लिख सकते हैं, कोई भी document बना सकते हैं. Okay, so today we are going to start the wordpad, हम आज wordpad के बारे में सीखेंगे. सबसे पहले हम ये जानते हैं कि हम wordpad को computer पे कैसे open कर सकते हैं. As you can see, हमारे सामने computer की screen open है. आप सबको सबसे पहले अपने start button पे जाना है. जैसे कि आप देख सकते होंगे कि ये start button आपको show हो रहा है, आपको इस पे click करना है. जैसे ही आप start button पे click करेंगे, आपके सामने एक list open होगी. जिसमें आपको all programs, ये वाला all programs का option select करना होगा. Once when you will select the option program, आपके सामने ये list open होगी, जिसमें आपको accessories option को select करना है. और उस पे click करना है. जैसे ही आप इस option को click करेंगे, आपके सामने एक और list open होगी. और जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारे SS series program में wordpad को option दिया हुआ है. जैसे ही आप इस wordpad को select करेंगे, आपके सामने wordpad की screen open हो जाएगी. ओके, ये हमारा wordpad का first page होता है, ये हमारी wordpad की screen होती है. अब हम ये जानेंगे, हम wordpad के कुछ features को जानेंगे, then हम ये पढ़ेंगे कि हम जो है, उस पे कैसे work कर सकते हैं. Okay, students, सबसे पहली जो आपकी ये line होती है, इस line को हम title bar कहते हैं. क्या कहते हैं? title bar. और आपके ये जो tools होते हैं, इनको हम tools bar कहते हैं. क्या कहते हैं? tools bar. Okay, एक मैं आपको बहुत ही important चीज़ बताना जाओंगी. जब भी हम कोई भी work करने, आपकी notebook में लिखने या कहीं भी कोई भी काम करने चलते हैं, तो हमारे लिए कुछ चीज़ों बहुत important होती हैं. जैसे कि हमारी handwriting, हमारा words का जो form होता है, कि हमें कितने लंबे में, कितने चौणे में कौन सा word लिखना है, उसी तरीके से word pad पे भी आप work करते वर्द ये सारे options select कर सकते हैं. Suppose, आपको कोई work करने के लिए, अगर आपको अपनी language select करनी है, तो आपको यहाँ पर ये option दिया होता है, जिस पे अगर आप click करेंगे, तो आपको option दिखाएगा font family, change the font family, यानि कि आप यहाँ पर दी हुई कोई भी language, कोई भी writing select कर सकते हैं. As it is automatically selected calibre, यहाँ पर मेरी screen में already calibre option selected है, अब अगर आपको कोई भी work, थोड़ा सा broad session में लिखना है, थोड़ा सा चौने वे में लिखना है, तो उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पर scale दिया होता है, यह option हमारा scale का होता है, font size का, कितने size में आपको कौन सा word लिखना है, हम यहाँ पर अगर 10 से उपर का size select करते हैं, 8 या 9, तो हमारे जो words होंगे, वो बहुती छोटे size में आएंगे, 10 से नीचे के size अगर आप select करते हैं, like 11, 12, 14, 16, तो आपका size वैसे वैसे increase होता जाएगा, ओके, apart from that, आप यह 3 हमारे options देख रहे होंगे, B, I, U, B का मतलब bold होता है, I का मतलब italic होता है, और U का मतलब होता है, underline, ओके, अब इसका use कैसे होगा, वो मैं आपको बताऊंगे, हमने अपनी language select कर ली, हमने अपना जो है, my name, my name is Shweta Tivari, मैंने यहाँ पर अपना नाम लेखा, ओके students, अब आप चाते हैं कि आपका जो मेरा जो name है, वो थोड़ा सा Shweta name जो है, वो highlight हो जाए, ओके, अगर आपको word pad पे, कोई भी word highlight करना है, तो हम be option, यानी कि bold option को select करेंगे, जैसे ही आप इसको select करके, इस पर आओगे, आपका word highlight होगा, जो भी word आपने, जो भी sentence आपने select किया होगा, अब आप मान लीजे, कि आपको अपना जो word है, वो थोड़ा सा italic form में change करना है, तो उसके लिए हम I पे click करेंगे, जैसे ही हम I पे click करेंगे, हमारा word थोड़ा सा italic form में आ जाएगा, थोड़ा सा slanting form में आ जाएगा, अब अगर आपको अपने किसी भी word या sentence में underline करना है, तो उसके लिए हम इस word का, इस you form का, इस word का use करेंगे, इस font का use करेंगे, जिसका मतलब होता है underline, ओके, underline select करते ही, जो भी sentence आप select करोगे, उसके नीचे underline आ चाहिए, like this, as you can see here, अब अगर आगे के words में आप ये चीज़े continue नहीं करना चाहते हैं, तो आप इन्हें deselect कर सकते हैं, ओके, तो ये था हमारा formatting of, हमें text effects हमने सीखा, अब हम next option पर आएंगे, formatting of text, formatting of text, अब हम ये जानेंगे, कि हमारा formatting text का मतलब students ये होता है, कि जबी भी हम जो है, कोई भी work करते वक्त, कोई भी style select करना चाहें, अपने work को लिखते वक्त, that is the formatting test, जिसके लिए हमें select करना होता है, जिस भी style में हम अपना text रिखना चाहें हो, और उसके बाद select कि उए text के बाद, हम जो है अपना work उसी style में लिख सकते हैं अब हम next option में आते हैं step में जो की हमारा बताएगा text size and color यानि कि अब अगर आपको word pad में कोई ऐसा work करना है जो की आप color करके highlight करना चाते हैं तो वो आप कैसे कर सकते हैं students आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको यह option दिया हुआ है जैसे ही आप अपना mouse इस first arrow जो है इस option पे ले के जाएंगे आपको show होगा text highlight color यानि कि अगर आप अपने text को highlight करना चाह रहे हैं तो आप इस tool का इस्तमाल कर सकते हैं बगल में आपको sign दिया हुआ है जैसे ही आप इसको कोई भी color select करेंगे for example मैंने pink color select किया अब अगर मैं कोई भी work जो भी यहाँ पे text लिखूंगी वो हमारा pink option select होकर आ जाएगा pink option में आएगा color select करने के लिए आपको सबसे पहले अपना दिया हुआ alphabet दिया हुआ word select करना होगा for example कि मैं अपने name को अपने sir name को color देना चाहते हुआ तो मैं अपना ये alpha ये word select करूंगी then फिर मैं उसी option में जाऊंगी and फिर मैं जो भी color आपको यहाँ पे दिये गए है आप कोई भी color select कर सकते suppose मैंने pink color तो अब मैं इस पे जब दुबारा click करूंगी मेरा ये word colorful हो जाएगा okay so इस तरीके से हम किसी भी text को अगर आप highlight करना चाहते हैं तो आप उसको highlight भी कर सकते हैं okay students last but not the least अब हमारा जो सबसे last step होता है कि जो भी document या जो भी work हमने किया है हम उसको save कैसे कर सकते हैं saving the word bad document मैं आपको बताना चाहूंगे कि जैसे ही आप अपना work करने के बाद इस option को इस दिये हुए option को select करेंगे यहाँ पर आपको option दिया होता है save या save as का आप save as पे click करोगे तो आपके पास आपकी document library open मुकर आईगी जिसमें आपको यहाँ पर अपनी file को save करने के लिए name देना होता है suppose मैंने अपनी file क्योंकि यह मेरी file है तो मैं इसे अपनी file का ही नाम देती हूँ श्वेता जैसे ही आप इस file पे अपना name सर्चूस करने के बाद save पे select करेंगे आपका यह work जो है वो आपके document पे save हो जाएगा आएए चेक करते हैं कि हमारा जो work है वो save हुआ है की नहीं हम उसके लिए अपनी documents पे जाएंगे documents पे हमने select किया था documents पे अपना work मेरे नाम से देखिए आप देख सकते होंगे श्वेता नाम से आपको work शो हो रहा है आप इस पे click करेंगे हमारे सामने यह work open होंगर आ जाएगा So students I hope आपको समझ में आया होगा कि हम work pad में किस तरीके से बहुत एक basic से चीज basic work कैसे कर सकते हैं इसी तरीके से मैं आप सब से request करूँगी कि आप सब अपने अपने घरों में जिनके पास Laptop यह computer है वो एक बाट राए जरूर करें Thank you so much Have a good day Keep learning